स्वदेशी उद्योग लिमिटेड अपना कारखाना हटाकर एक उत्तम स्थान पर ले गए। इसके अंतर्गत इन्होंने निम्न कार्य किए। पहला, प्लांट मशीनरी और फिक्चर्स को अलग करने, हटाने और पुनः लगवाने में चार हजार सात सौ पचास रुपए, चार हजार सात सौ पचास रुपए व्यय हुए। दूसरा, पुराने स्थान से स्टॉक को उठाकर नए स्थान पर लाने में पाँच सौ रुपए व्यय हुए। तीसरा, प्लांट एवं मशीनरी में जिसका मूल्य बहियों में पचहत्तर हजार रुपए दिखाया हुआ है, जिसमें पंद्रह सौ रुपए पुस्त मूल्य की ऐसी मशीन सम्मिलित है जो कि अप्रचलित होने के कारण पाँच सौ रुपए में बेच दी गई है तथा दो हजार चार सौ रुपए की लागत की एक मशीन में प्रतिस्थापित कर दी गई है। चौथा, नई मशीन पर गाड़ी भाड़ा एक सौ पचास रुपए और संस्थापन व्यय दो सौ पचहत्तर रुपए हुए। पांचवा, फिक्चर्स एवं फर्नीचर को पुस्तकों में सात हजार पाँच सौ रुपए में प्रकट किया गया है। इसका एक भाग पुस्त मूल्य पंद्रह सौ रुपए रद्द करके सात सौ पचास रुपए में बेच दिया गया तथा बारह सौ रुपए मूल्य का नया फर्नीचर खरीदा गया। छठवां, नई फैक्ट्री को पेंट करने में बारह सौ रुपए खर्च किए गए। इसमें हमको ये बताना है कि कौन-कौन से व्यय जो है उन्हें पूंजीगत माना जाए और किनको आगमगत, और कारण भी बताना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक मशीन को हटाकर दूसरी जगह शिफ्ट किया गया, दूसरी जगह इंस्टॉल किया गया और उस पे चार हजार सात सौ पचास रुपए व्यय किए गए। तो एक बार अगर हम इसको देखें तो ये ऐसा लगता है कि ये पूंजीगत व्यय है क्योंकि ये मशीनरी से संबंधित है। लेकिन दूसरी बात एक ये है कि इसको हटाना, अलग करना और फिर से लगवाना, यानी कि व्यापार को एक स्थान से उठा हटाकर दूसरे स्थान पर ले जाना, ये जो उद्देश्य है ये भविष्य में अधिक लाभ होने की आशा से है। तो क्योंकि इन व्ययों का जो लाभ है वो कई वर्षों तक प्राप्त होता रहेगा, तो ये ज्यादा अच्छा है कि इन्हें स्थगित आयगत व्यय की, की तरह मान लिया जाए, क्योंकि हमने देखा था वीडियो में कि जो एक बार व्यय करने के बाद भविष्य में इनसे लाभ प्राप्त होता रहेगा, इस तरह के जो व्यय होते हैं इनको हम एक ही साथ कैलकुलेट ना करके कई साल तक हम इनको छोटे-छोटे हिस्सों में बांटकर हम इनको इनका लेखन करते हैं। तो प्रतिवर्ष छोटी-छोटी जो राशियां होती हैं उनको लाभ हानि खाते में हम अभिलिखित करते जाते हैं। तो यहाँ पर इस तरह के व्यय को आयगत व्यय या फिर स्थगित आगमगत व्यय मान लेना ज्यादा सही होगा।
दूसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो पुराने स्टॉक को हटाकर दूसरे जगह पर ले गया है तो क्योंकि ये स्टॉक है स्टॉक जो होता है वो क्रय विक्रय के लिए होता है, व्यापार का स्कंद माना जाता है तो एक तरीके से तो ये आयगत व्यय है और देखा जाए तो स्थगित व्यय की तरह भी इसको भी माना जाना चाहिए, क्योंकि इसमें से कुछ राशियाँ जो है वो प्रतिवर्ष एक टुकड़े में हिस्से में लाभ हानि खाते में अपलिखित की जा सकती हैं। फिर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पंद्रह सौ रुपए पुस्त मूल्य की जो मशीनें हैं इस डेप्रिसिएशन में इंक्लूड है और अप्रचलित होने के कारण इनको बेच भी दिया गया है पाँच सौ रुपए में। यानी कुल मिलाकर अगर हम देखें तो पंद्रह सौ रुपए लॉस हुआ था, जिसमें पाँच सौ रुपया मिल भी गया बेचने से। यानी देखा जाए तो ओवरऑल एक हज़ार रुपए की हानि हुई है। अब इस तरह की जो हानियाँ होती हैं, संपत्तियों पर ह्रास होता है ये जो होता है इसे हम क्योंकि जनरली करते रहते हैं इस तरह के व्यय, इसलिए हम इसको ये एक हज़ार रुपए की जो हानि है उसको तो हम आयगत हानि मान लेंगे। और अगर हम नई मशीन जो खरीदते हैं उस पे जो चौबीस सौ रुपए व्यय दिए हैं उसको हम मानेंगे यहाँ पर पूंजीगत व्यय, क्योंकि हमने पहले भी देखा था कि मशीन जो है वो एक स्थायी संपत्ति है और किसी भी स्थायी संपत्ति को खरीद कर लाने, ले जाने, उसको स्टैब्लिश करने से रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं सब के सब उस मशीन की लागत में जुड़ जाते हैं। तो यहाँ पर जो मशीन का जो क्रय मूल्य है चौबीस सौ रुपए वो पूंजीगत व्यय है, ये हम मानेंगे। फोर्थ पॉइंट हम देख रहे हैं, नई मशीन पर गाड़ी भाड़ा दिया है और स्थापना के व्यय दिए हैं। तो जैसे हमने अभी बात की कि जब भी हम किसी संपत्ति को खरीद कर लाते हैं तो लाने ले जाने के व्यय, उसको इंस्टॉल करने के व्यय, सारे के सारे उसके लागत मूल्य में जुड़े होते हैं। तो यहाँ पर हम जो संपत्ति खरीद के ला रहे हैं उसमें एक सौ पचास रुपए गाड़ी भाड़ा दे रहे हैं, दो सौ पचहत्तर रुपए स्थापित करने के दे रहे हैं, ये सारे के सारे व्यय उसकी लागत में क्योंकि जुड़ जाते हैं, इसलिए हम इनको पूंजीगत व्यय मान लेंगे। फीचर्स और फर्नीचर को पुस्तकों में सात हजार रुपए में प्रकट किया गया है। अब यहाँ हम देख रहे हैं कि इसका एक भाग जो है वो पंद्रह सौ रुपए का जो भाग था रद्द करके सात सौ पचास रुपए में बेच दिया गया और फिर बारह सौ रुपए मूल्य का फर्नीचर खरीद लिया गया। तो यहाँ पर एक साथ बहुत सारे पॉइंट्स आ जाते हैं। यहाँ हमको देखना है कि पहले जो पंद्रह सौ रुपए का जो भाग था, उस जो हानि थी उसमें से सात सौ पचास रुपए तो यहाँ पर वसूल हो जा रहे हैं, यानी कि जो बैलेंस अमाउंट है पंद्रह सौ माइनस सात सौ पचास यानी सात सौ पचास, इस हानि को तो हम आयगत हानि मान लेंगे, क्योंकि हमने देखा कि संपत्तियों का ह्रास है, इस तरह के जो मूल्य ह्रास है, छोटे जो स्क्रैप है उनको बेच के हम प्राप्त करते रहते हैं अमाउंट। और जो नए फर्नीचर जो क्रय किए गए हैं उस पर अगर किसी तरह का कोई व्यय किया जाता है तो फिर उसको, जैसे हमने अभी तक देखा कि जितने भी उस पर किए जाने वाले व्यय होते हैं सबकी सब उसके लागत में शामिल हो जाते हैं। तो ये जो फर्नीचर पे जो किया गया व्यय है बारह सौ रुपये, वो हम पूंजीगत व्यय मानेंगे।
नई फैक्ट्री को पेंट कराने का व्यय है तो अगर हम एक बार इस पे पेंट करा देते हैं तो लंबे समय तक इससे हमको लाभ प्राप्त होता रहता है बार बार हमको पेंट कराने की ज़रूरत नहीं होती है। और इसमें जो राशि व्यय की गई है, वो प्रतिवर्ष तो हमको करना नहीं है तो हम इसी राशि को कुछ वर्षों तक लाभ हानि खाते में थोड़ा थोड़ा करके अंतरित करते रहते हैं, अपलिखित करते रहते हैं। तो इस तरह के व्यय जो होते हैं जिनको हम कई वर्षों तक अपलिखित करते रहते हैं, ये हमको स्थगित आगमगत व्यय मान लेते हैं। तो यहाँ पर ये पेंट कराने का जो व्यय है बारह सौ रुपए, वो स्थगित आगमगत व्यय कहलाएगा। कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित मदें जो एक शुगर मिल से संबंधित है, पूंजीगत है या लाभगत? पहला, एक मोटर ट्रक जिसकी पुस्तकों में लागत बारह सौ पचास रुपए थी, दो हज़ार रुपए में बेच दी गई। दूसरा, पचहत्तर हज़ार रुपए में भूमि कृषि फार्म के लिए खरीदी व चार सौ पचास रुपए भूमि का लगान दिया गया। तीसरा, भू संपत्ति खरीदने के लिए कानूनी व्यय सौ रुपए दिए गए। चौथा, आयकर की अपील करने का कानूनी व्यय दो सौ पचास रुपए। पांचवा, पचास हज़ार रुपए राज्य विकास ऋण में विनियोग किया गया। इसमें हम फ़र्स्ट पॉइंट देख रहे हैं जिसमें एक मोटर ट्रक जिसके पुस्तकों में लागत बारह सौ पचास रुपए थी, दो हज़ार रुपए में बेच दी गई। यानी कि बुक वैल्यू उस मोटर ट्रक की, यानी कि एक पूंजी है, वो संपत्ति है, उसकी बुक वैल्यू 1250 थी और 2000 रुपए में वो बिक गई। यानी 2000 और माइनस बारह अगर हम करते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 750 रुपए का लाभ हुआ है। अब क्योंकि मोटर ट्रक एक स्थायी संपत्ति है, पूंजीगत लाभ या हानि हम इसमें कैलकुलेट करते हैं, तो यहाँ पर जो लाभ हुआ है मोटर व्हीकल को बेचने पर, वो एक पूंजीगत लाभ माना जाएगा। दूसरा पॉइंट यहाँ पर हम देख रहे हैं, पचहत्तर हज़ार रुपए में भूमि कृषि फार्म के लिए खरीदी गई और यहाँ पर जो व्यय हुआ वो पूंजीगत व्यय है। और साथ ही साथ हम यहाँ पे ये भी देख रहे हैं कि अगर ये पूंजीगत व्यय है, क्योंकि भूमि तो एक स्थायी संपत्ति है, अगर ये पूंजीगत व्यय है तो इससे कई वर्षों तक लाभ मिलता रहेगा। यानी कि भूमि पर चुकाया जाने वाला जो व्यय है 450 रुपए जो लगान है, वो लाभगत या आगमगत जिसे हम कहते हैं वो व्यय है, क्योंकि कर की जो राशि है वो तो प्रतिवर्ष चुकाई जाती है।
थर्ड पॉइंट हम देख रहे हैं, भू संपत्ति खरीदने के लिए कानूनी व्यय सौ रुपए दिए गए। तो भू संपत्ति खरीदने के लिए जो व्यय चुकाए गए हैं वो पूंजीगत व्यय है और यहाँ पर साधारण व्यापार को चलाने के से संबंधित है और लेकिन क्योंकि संपत्ति है, स्थायी है और इस पर जो व्यय किए जाएँगे वो सभी प्रकार के जो व्यय होते हैं वो पूंजीगत व्यय कहलाते हैं। तो यहाँ पर भू संपत्ति को खरीदने के लिए जो कानूनी व्यय दिए गए उसकी लागत में जुड़ जाते हैं तो ये पूंजीगत व्यय कहलाएँगे। फोर्थ पॉइंट हम देख रहे हैं, आयकर की अपील करने का कानूनी व्यय दो सौ पचास रुपए है। अब आयकर यानी इनकम टैक्स के लिए जो कानूनी व्यय किया गया है, देखा जाए तो एक साधारण व्यापार को चलाने के संबंध में ही किए गए हैं व्यय। हमेशा जो भी व्यापार का लाभ होता है उसके अंतर्गत इनकम टैक्स जो है वो तो पे करना ही होता है, तो इस तरह के जो व्यय होते हैं उनको हम आगमगत व्यय मान सकते हैं। पांचवा पॉइंट हम देख रहे हैं कि पचास हजार रुपए राज्य विकास ऋण में विनियोग किया गया है। तो राज्य विकास ऋण में विनियोग करने के लिए जो भी हम अमाउंट खर्च करते हैं, देखा जाए तो एक स्थायी संपत्ति को क्रय करने के लिए किया गया ये विनियोग है। तो इस तरह का जो एक बड़ी अमाउंट, एक बड़ा विनियोग इन्वेस्टमेंट हम जो कर रहे हैं वो उसको हम उससे रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं उनको हम पूंजीगत व्यय के अंतर्गत शामिल करते हैं। कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित मदें पूंजीगत है या आगमगत। पहला, तेरह हजार आठ सौ रुपए में एक पुराना भवन खरीदा व दो सौ रुपए का कानूनी व्यय किया। दूसरा, नौ सौ रुपए भवन में बिजली फिटिंग पर व्यय हुआ। तीसरा, भवन पर नगर पालिका कर तीन सौ रुपए दिया गया। यहाँ हम देख रहे हैं सबसे फर्स्ट पॉइंट जिसमें तेरह हजार आठ सौ रुपए का एक पुराना भवन खरीदा गया है और उस पर कानूनी व्यय दिए गए हैं। तो ये तो हमको बिल्कुल स्पष्ट हो जा रहा है यहाँ पर कि वो भवन है, एक बिल्डिंग है, यानी कि पूंजी है, एक प्रकार की स्थायी संपत्ति है। तो इस पर अगर कोई कानूनी व्यय किया जाता है तो एक तो वो पूंजीगत व्यय कहलाएगा क्योंकि एक व्यापार की स्थायी संपत्ति को प्राप्त करने से संबंधित है। और अगर हम बात करें कि जो खरीदा गया है जो भवन तेरह हजार आठ सौ रुपये, वो कौन सा व्यय है, तो सीधे सीधे सी बात यहाँ पर हमको दिखाई दे रही है कि भवन खरीदा गया है, यानी कि एक स्थायी संपत्ति खरीदी गई है, तो ये जो व्यय है वो भी एक पूंजीगत व्यय कहलाएगा। दूसरा पॉइंट यहाँ हम देख रहे हैं कि नौ सौ रुपया भवन में बिजली फिटिंग पर व्यय हुए। तो भवन है, एक स्थायी संपत्ति है, अगर हम उस पर बिजली फिटिंग पर व्यय करते हैं तो जाहिर सी बात है कि हम उसको रहने के योग्य बना रहे हैं, कार्य करने के योग्य बना रहे हैं, तो उससे रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस हम उसमें करेंगे सारे के सारे एक्सपेंसेस हम ये मानेंगे कि स्थायी संपत्तियों से रिलेटेड एक्सपेंसेस ही हैं। तो यहाँ पर पूंजी, तो यहाँ पर बिजली फिटिंग का जो व्यय है नौ सौ रुपये, उसको हम पूंजीगत व्यय मानेंगे।
तीसरा पॉइंट यहाँ हम देख रहे हैं, भवन पर नगर पालिका कर दिया। अब क्योंकि ये तो प्रतिवर्ष देना पड़ता है आ, हमेशा हर साल संपत्तियों पर इस तरह के कर देने होते हैं तो ये जो कर है भवन पर नगर पालिका का तीन सौ रुपये इसको हम आयगत मान लेंगे आयगत व्यय मान लेंगे क्योंकि प्रतिवर्ष हमको इसको करना पड़ता है और सामान्य एक संपत्ति को सुरक्षित रखने या उसको संभाल कर रखने से संबंधित इस, इस तरह के व्यय होते हैं। निम्नलिखित मध्य एक शक्कर व्यवसायी के यहाँ पूंजीगत है या आयगत बताइए। पहला बिके हुए माल के भाड़ा का भुगतान। दूसरा, एजेंट को माल बेचने के लिए दिया गया कमीशन। तीसरा, एजेंट को माल क्रय करने के लिए दिया गया कमीशन। चौथा, एक मशीन के एक भाग के पुनः स्थापित करने के व्यय। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बिके हुए माल पर जो भाड़ा का भुगतान किया गया है अब वो एक आयगत व्यय है क्योंकि जनरली किसी भी व्यापार में इस तरह के छोटे मोटे एक्सपेंस गाड़ी भाड़ा वगैरह दिए जाते रहते हैं, आवर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, साधारण व्यय इनको मान लिया जाता है, इसलिए ये आयगत व्यय कहलाते हैं। दूसरा हम यहाँ पर देख रहे हैं कि एजेंट को माल बेचने के लिए जो कमीशन दिया गया है, क्योंकि एजेंट जो होता है वो माल के विक्रय को बढ़ाने का कार्य करता है, माल के विक्रय को बढ़ाने में सहयोग देता है और एक ही दो नहीं बल्कि कई एजेंट को अपॉइंट करना होता है फर्म में, फर्म के व्यवसाय को बढ़ाने के लिए और इन सभी को कुछ ना कुछ पारिश्रमिक देय होता है। तो इस तरह का जो व्यय है, एजेंट को दिया गया जो व्यय है उसको हम यहाँ पर आयगत व्यय मान लेंगे। तीसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं एजेंट को माल क्रय करने के लिए दिया गया कमीशन। तो एजेंट को माल क्रय करने के लिए जो कमीशन दिया जा रहा है वो भी एक प्रकार का आयगत व्यय है, क्योंकि साधारण व्यापार संचालन में एजेंट अपॉइंट करना, उसको कमीशन देना, उसको उसका पारिश्रमिक देना, ये सब बहुत नॉर्मल सी चीजें होती हैं। यानी इस तरह के जो व्यय होते हैं आवर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, इस, इसलिए हम इसको आयगत व्यय मान सकते हैं। फोर्थ पॉइंट हम देख रहे हैं यहाँ पर एक मशीन के एक भाग के पुनः स्थापित करने के व्यय। तो मशीन के एक भाग को स्थापित करने का जो व्यय है, मशीन एक स्थायी संपत्ति है, इसको कहीं से खरीद कर लाना, उसके लिए भाड़ा देना, फिर उसको कहीं इंस्टॉल करना, इससे रिलेटेड सारे एक्सपेंसेस जो होते हैं वो उस मशीन की कॉस्ट में जुड़ जाते हैं। और मशीन की जो शक्ति रहती है, जो क्षमता रहती है वो बनी रहे, उसको हम, उससे हम कार्य ले सके, इसके लिए बहुत जरूरी होती हैं सारे व्यय। तो कुल मिलाकर हमें कह सकते हैं कि स्थायी संपत्ति से संबंधित ये व्यय होते हैं और इस तरह के सभी व्यय पूंजीगत व्यय कहलाते हैं।
निम्नलिखित व्यय पूंजीगत है या आयगत, कारण सहित उत्तर दीजिए। पहला, अंशों के निर्गमन पर व्यय। दूसरा, पुराने खरीदे गए इंजन का मरम्मत व्यय। तीसरा, उत्पादित वस्तु पर दिया गया उत्पादन कर। चौथा, एक यंत्र की स्थापना पर दी गई मजदूरी। पांचवा, किसी कर्मचारी के कारखाने में कार्य करते समय घायल होने पर दी गई क्षतिपूर्ति की रकम। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि अंशों के निर्गमन पर जो व्यय हो रहा है वो कौन सा व्यय है, तो इसको हम मान लेंगे क्योंकि अंशों का निर्गमन क्यों किया जाता है, पूंजी एकत्र करने के लिए। कोई भी फर्म जब अपने अंश शेयर, शेयर जो है उसको बेचती है तो उसका उद्देश्य होता है उन अंशों की बेची गई रकम से वो पूंजी प्राप्त कर सके, कुछ धन प्राप्त कर सके। तो क्योंकि ये पूंजी से संबंधित होते हैं, पूंजी प्राप्त करने से संबंधित होते हैं, इसलिए इस तरह के सभी व्यय पूंजीगत व्यय कहलाते हैं। दूसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक पुराना इंजन खरीदा गया है और फिर उसकी मरम्मत कराई गई है। तो मरम्मत क्यों कराई गई है? उसको कार्य योग्य बना, बनाने के लिए। खराब था, वो काम नहीं कर रहा था, मरम्मत पर अगर हम कुछ व्यय कर देते हैं तो वो कार्य योग्य बन जाएगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात, पुराना इंजन यानी किसी गाड़ी का या मशीन का जिसका भी वो पार्ट होगा, वो कहीं ना कहीं तो स्थायी संपत्ति होगी। यानी कुल मिलाकर स्थायी संपत्ति को कार्य योग्य, कार्य करने योग्य बनाने पर यह व्यय किया गया है, इसलिए इस व्यय को यहाँ पर हम पूंजीगत व्यय मान लेंगे। तीसरा पॉइंट यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उत्पादित वस्तुओं पर एक कर लगाया गया है। तो भाई ये तो उत्पादन लागत का एक हिस्सा होता है, कोई भी प्रोडक्शन हम करेंगे, उत्पादन करेंगे तो हमको उसमें कर तो देना होगा, और जब भी हम उत्पादन करेंगे तब हमको ये कर देना होगा। तो इस तरह का जो कर जो है, जो उत्पादन लागत का एक भाग मान लिया जाता है और उत्पादित वस्तु पर हमेशा देय होता है, इस तरह के हम व्यय को, उत्पादन कर को हम आगमगत व्यय मानते हैं। फोर्थ पॉइंट हम देख रहे हैं कि एक यंत्र की स्थापना पर मजदूरी दी गई है। अब यंत्र नाम से स्पष्ट हो जा रहा है कि संपत्ति है। कौन सी संपत्ति है? स्थायी संपत्ति है। स्थायी संपत्तियों पर जो भी व्यय दिए जाते हैं, लाने ले जाने, स्थापित करने, ये सारे व्यय जो होते हैं वो उनके लागत में जुड़ जाते हैं। तो यही कारण है कि ये जो यंत्र की स्थापना पर जो मजदूरी दी गई है उसको हम पूंजीगत व्यय मानेंगे। फिफ्थ पॉइंट हम देख रहे हैं, घायल होने पर कर्मचारी को दी गई क्षतिपूर्ति। तो ये तो सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है। पहले भी हमने देखा था कि व्यापार संचालन में इस तरह के जो क्षतियां होती हैं, इस तरह की जो दुर्घटनाएं होती हैं वो नॉर्मली होते रहती हैं और इससे संबंधित जो भी क्षतिपूर्ति होती है वो व्यापार का जो ऑनर होता है उसके द्वारा दी जाती है। तो ये जो क्षतिपूर्ति की रकम है उसको हम आगमगत व्यय मान लेंगे।
निम्नलिखित व्यय पूंजीगत है या आगमगत? आ रही है। कारण सहित बताइए। पहला, विनियोग को बेचने से लाभ, profit earn from the sale of investment. दूसरा, छत्तीसगढ़ सरकार से प्राप्त आर्थिक सहायता, subsidy receive from CG government. तीसरा, आयकर की अपील का वैधानिक व्यय, legal expenses on appeal for income tax. चौथा, उत्पादन पर शासन को दिया गया उत्पादन कर, excise duty paid to government on goods manufactured. Naveen furniture का मरम्मत व्यय, repairs expenses paid on new furniture. यहाँ पर हम देख रहे हैं फर्स्ट पॉइंट जिसमें विनियोग को बेचने से लाभ हुआ है। अब विनियोग यानी कि इन्वेस्टमेंट एक पूंजीगत यहाँ पर तत्व है, तो यहाँ एक, एक प्रकार की स्थायी संपत्ति हम मान सकते हैं। तो इसको बेचने से जो लाभ प्राप्त होता है वो सबका सब लाभ जो होता है वो पूंजीगत लाभ के अंतर्गत जुड़ जाता है। तो फर्स्ट पॉइंट, विनियोग को बेचने से प्राप्त लाभ पूंजीगत लाभ है, क्योंकि ये स्थायी संपत्ति को बेचने से प्राप्त हुआ है। दूसरा, छत्तीसगढ़ सरकार से प्राप्त सहायता। तो छत्तीसगढ़ सरकार से जो भी सहायता प्राप्त होती है बार बार तो प्राप्त नहीं होती है, किसी विशेष अवसर पर ही प्राप्त होती है। तो ये जो सहायता प्राप्त होगी उसको हम पूंजीगत आय मान लेंगे, क्योंकि ये अनावर्तक प्रवृत्ति की है, बार बार प्राप्त होने वाली सहायता नहीं है। तीसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं आयकर की अपील का वैधानिक व्यय, legal expenses on appeal for income tax. तो अब क्योंकि आयकर के लिए अपील की गई है और सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित एक व्यय है ये, व्यापार संचालन के लिए आयकर का पेमेंट करना, ये सब साधारण सी बातें होती हैं। तो इससे रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं वो आगमगत व्यय के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ हम मान लेंगे कि आयकर की अपील पर किया गया व्यय आगमगत व्यय है और ये क्योंकि कंपनी के सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है। चौथा पॉइंट यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उत्पादन पर शासन को दिया गया उत्पादन कर। तो उत्पादन के लिए जो उत्पादन कर दिया गया है वो जब भी उत्पादन किया जाएगा तब शासन को दिया जाएगा। हमेशा शासन को उत्पादन कर देना होता है उत्पादक को। तो आवर्तक प्रवृत्ति का है एक प्रकार से, इसलिए यहाँ पर हम इसको आगमगत भुगतान मान लेंगे, क्योंकि देखा जाए तो ये उत्पादन लागत का एक भाग ही है। फिफ्थ पॉइंट यहाँ पर हम देख रहे हैं नवीन फर्नीचर का मरम्मत व्यय। नए फर्नीचर, एक तो नया है फर्नीचर है, यानी उसको खरीदने का जो व्यय है वो पूंजीगत व्यय है, स्थायी संपत्ति है वो। अब इस पे मरम्मत इसलिए की गई है ताकि उस स्थायी संपत्ति की कार्य क्षमता को बनाए रखा जाए। तो बनाए रखने के लिए किया गया है ये व्यय, ना कि उसको बढ़ाने के लिए। तो क्योंकि बनाए रखने का व्यय है और इस तरह का व्यय उस फर्नीचर पर बार बार किया जाता रहेगा उसको सुरक्षित रखने के लिए तो इस तरह के जितने भी व्यय होंगे वो आगमगत व्यय के अंतर्गत आएँगे। कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित व्यय पूंजीगत है या आगमगत। पहला, फर्नीचर का मरम्मत व्यय। Repair expenses incurred on furniture. दूसरा, कार्यालय भवन निर्माण में दी गई मजदूरी। Wages paid on construction of office building. कार्यालय तीसरा, बेचे गए माल पर दिया गया गाड़ी भाड़ा। Carriage paid on goods sold. चौथा, कर्मचारियों को दिया गया वेतन, सैलरी पेड टू एम्प्लॉयज़। पांचवा, उत्पादित वस्तु पर दिया गया उत्पादन कर, excise duty paid on goods manufactured. यहाँ पर हम देख रहे हैं फ़र्स्ट पॉइंट में, जहाँ फर्नीचर का मरम्मत व्यय किया गया है, एक प्रकार का आगमगत व्यय है, क्योंकि फर्नीचर के सुधार के लिए है, जो भी हम स्थायी संपत्तियाँ रखते हैं अक्सर उनमें सुधार कार्य करने के लिए, उनकी कार्य क्षमता को बनाए रखने के लिए उनमें छोटे मोटे व्यय करने होते हैं, तो इस तरह का जो व्यय होता है वो आगमगत व्यय कहलाता है। दूसरा यहाँ हम देख रहे हैं कि कार्यालय भवन निर्माण में दी गई मजदूरी। तो कार्यालय भवन निर्माण में जो मजदूरी दी गई है, क्योंकि भाई भवन का निर्माण हो रहा है और भवन एक स्थायी संपत्ति है, तो स्थायी संपत्ति के संबंध में जितने भी व्यय इस तरह के किए जाते हैं उनको निर्मित करने, उनकी कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए, वो सारे व्यय जो है वो पूंजीगत व्यय के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर कार्यालय भवन निर्माण की मजदूरी का जो व्यय है वो पूंजीगत व्यय माना जाएगा। तीसरा यहाँ हम देख रहे हैं बेचे गए माल पर दिया गया गाड़ी भाड़ा। तो बेचे गए माल पर दिया गया गाड़ी भाड़ा ये तो सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है, क्योंकि व्यापार का तो कार्य ही यही होता है माल को बेचना खरीदना, और जब भी इस तरह से क्रय विक्रय किया जाता है तो कुछ न कुछ गाड़ी भाड़ा तो दिया ही जाता है। तो हम ये मान सकते हैं कि सामान्य व्यापार संचालन से प्रवृत्ति से संबंधित व्यय है, आवर्तक प्रवृत्ति का व्यय है, तो ये जो व्यय है आगमगत व्यय के अंतर्गत आएगा। चौथा पॉइंट हम देख रहे हैं कर्मचारियों को दिया गया वेतन। तो ये भी सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है। व्यापार में अगर कर्मचारी होंगे तो उनको प्रति माह वेतन तो देना ही होगा, तो क्योंकि सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित एक सामान्य व्यय है, इसलिए इसको यहाँ पर हम आगमगत व्यय मान सकते हैं। पांचवा पॉइंट हम देख रहे हैं उत्पादित वस्तु पर दिया गया उत्पादन कर। तो उत्पादित वस्तु पर दिया गया उत्पादन कर, भाई ये उत्पादन लागत का एक हिस्सा है, उत्पादन अगर किया जाएगा तो उत्पादन कर तो दिया ही जाएगा, तो इससे संबंधित जितने भी व्यय होते हैं वो आगमगत व्यय कहलाते हैं।
अग्रलिखित मदें एक सिनेमा घर से संबंधित है। कारण सहित बताइए कि कौन सी मदें पूंजीगत है और कौन सी आगमगत। पहला, एक पुरानी मशीन जिसका मूल्य सत्रह सौ रुपये तथा चार सौ पचास रुपये में बेची और उसके स्थान पर तीन हजार रुपए की एक नई मशीन खरीदी गई। An old machinery which cost of rupees 1700 was sold of rupees 450 and in place of that a new machinery was purchased for rupees 3000. दूसरा, नई मशीन के भाड़े व ढुलाई में चार सौ रुपये व्यय हुए। Freight and carriage paid rupees four hundred on new machinery. तीसरा, सिनेमा घरों में बैठकों की संख्या बढ़ाने पर पंद्रह हजार रुपये व्यय हुए। Rupees fifteen thousand incurred in increase sitting capacity in cinema house. इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि सबसे पहले पॉइंट में जबकि पुरानी मशीन को बेचा गया है और बेचने पर बारह सौ पचास रुपए की हानि यहाँ पर हमको दिखाई दे रही है। तो ये जो हानि है क्योंकि ये मशीन को बेचने से संबंधित है और मशीन जो है वो एक प्रकार से स्थायी संपत्ति है, तो ये जो हानि होगी स्थायी संपत्तियों पर जो लाभ हानियां होती हैं उनको हम पूंजीगत लाभ हानि के अंतर्गत शामिल करते हैं, तो ये एक प्रकार से पूंजीगत हानि मानी जाएगी। और दूसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तीन हजार रुपए की स्थायी संपत्ति प्राप्त की गई है, यानी खरीदने पर व्यय किए गए हैं, तो कि क्योंकि ये स्थायी संपत्ति को खरीदने से किए गए व्यय हैं, यानी कि ये जो व्यय है पूंजीगत व्यय माना जाएगा। दूसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि नई मशीन खरीदने पर गाड़ी भाड़ा दिया गया है, तो हमने पहले भी देखा कि किसी भी तरह की स्थायी संपत्ति को अगर हम खरीदते हैं तो उसके खरीदने का जो मूल्य होता है उसके साथ-साथ उसको कहीं लाना ले जाना, उसको इंस्टॉल करवाना, स्थापित कराना, इससे रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं ये उसके कॉस्ट में जुड़ जाते हैं, उसकी लागत में जुड़ जाते हैं। यानी कि यहाँ पर पुरानी मशीन के संबंधित के संबंध में जो भी व्यय लगेगा, गाड़ी भाड़ा जो दिया जाएगा, उसको हम पूंजीगत व्यय मानेंगे। थर्ड पॉइंट में हम देख रहे हैं कि सिनेमा घरों में बैठकों की संख्या बढ़ाने पर पंद्रह हजार रुपये व्यय हुए। सिनेमा घर अब मतलब एक प्रकार का भवन है, संपत्ति है, स्थायी संपत्ति है, और अगर इसके बैठने की कैपेसिटी बढ़ा दी जाए तो जाहिर सी बात है कि अर्निंग जो है वो बढ़ जाएगी, लाभार्जन क्षमता जो है इस संपत्ति की वो बढ़ जाएगी। अब ऐसी कंडीशन में हमने देखा कि अगर किसी स्थायी संपत्ति की जो क्षमता है उसको हम अगर बढ़ाते हैं, बढ़ाने पर कोई व्यय करते हैं तो वो पूंजीगत व्यय में आता है, और अगर उसको बनाए रखने में हम जो छोटा-मोटा कार्य करते हैं वो आगमगत व्यय में आता है। तो क्योंकि अगर हम उसमें बैठकों की संख्या बढ़ा दें तो उसकी उपार्जन क्षमता में वृद्धि होगी, उस स्थायी संपत्ति की क्षमता में वृद्धि होगी, तो इसलिए इस पर जो किया गया व्यय होता है वो पूंजीगत व्यय कहलाता है।